नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। पहली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में भाषा विवाद, जेएमएम कांग्रेस के दबाव पर क्षेत्रीय भाषाओं की सूची से भोजपुरी मगही बाहर, धनबाद और बोकारो में था दर्जा। झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम और कांग्रेस के दबाव के बाद आखिरकार धनबाद बोकारो की क्षेत्रीय भाषा की सूची से भोजपुरी और मगही को बाहर कर दिया गया है। सरकार ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाने वाली मैट्रिक इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षाओं में धनबाद बोकारो में इस दोनों भाषाओं को क्षेत्रीय भाषा की सूची में रखा था। इस पर विवाद गहरा गया था। शुक्रवार देर रात कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। इसमें राज्य के शेष 22 जिलों के लिए जनजातीय और क्षेत्रीय भाषाओं की सूची में कोई बदलाव नहीं किया गया है। इससे पहले शुक्रवार की शाम कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, जेएमएम विधायक सबिता महतो और पूर्व विधायक योगेंद्र महतो ने मुख्यमंत्री hemant soren से मुलाकात की थी। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में कब होगा पंचायत चुनाव, ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने दी जानकारी, जाने क्या कहा। ग्रामीण विकास व पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि राज्य में जल्द ही पंचायत चुनाव कराए जाएंगे। राज्य को पहले ही बहुत घाटा हुआ है, राज्य को नुकसान हो रहा है, ऐसी स्थिति में चुनाव कराना जरूरी है। गांव का विकास बाधित हो रहा है। मंत्री ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का सरकार अध्ययन कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में दो विकल्प दिए हैं, चुनाव कैसे हो इसको लेकर सरकार मंथन कर रही है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद पश्चिम बंगाल सहित दूसरे राज्यों ने चुनाव कराए हैं। हम देख रहे हैं कि रास्ता क्या है। या पूछे जाने पर कि अगर जल्द चुनाव कराएंगे तो बिना ओबीसी आरक्षण का ही चुनाव कराना होगा। मंत्री श्री आलम ने कहा है कि सभी पहलुओं पर विचार कर रहे हैं। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में कोरोना के तिहत्तर नए केस, सक्रिय केस आठ सौ सैंतीस। झारखंड में कोरोना मरीजों की संख्या में लगातार गिरावट देखी जा रही है। इसी बीच राहत की बात यह है कि दोगुनी रफ्तार से मरीज रिकवर हो रहे हैं। इसके बावजूद राज्य में कोरोना मरीजों के मिलने का सिलसिला लगातार जारी है। पिछले 24 घंटे में कोरोना के दो सौ जो है पंद्रह लोग स्वस्थ हुए हैं। इसके विपरीत राज्य में कोरोना के तिहत्तर नए मरीज मिले हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार रांची से बाईस, बोकारो से पाँच, चतरा से दो, देवघर से छह, धनबाद से सात, दुमका से एक, पूर्वी सिंहभूम से चार, गिरिडीह से दो, हजारीबाग से चार, खूंटी से तीन, कोडरमा से सात, लोहरदगा से एक, पलामू से सात और पश्चिमी सिंहभूम से दो मरीज मिले हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में ट्रेलर ने पेट्रोलिंग वैन को मारी टक्कर, चार पुलिसकर्मी घायल, एक की हालत नाजुक, रांची रेफर। झारखंड के रामगढ़ जिले के कुज्जू ओपी में एक ट्रेलर ने शुक्रवार की रात हाईवे पेट्रोलिंग वैन को टक्कर मार दी। इससे चार पुलिसकर्मी घायल हो गए हैं। इनमें एक पुलिसकर्मी की हालत चिंताजनक है। इनका इलाज रांची के मेडिकल अस्पताल में चल रहा है। बाकी तीन पुलिसकर्मी खतरे से बाहर हैं। ये सड़क हादसा पेट्रोलिंग के दौरान हुई है। आपको बता दें कि ट्रेलर पर सीमेंट लोड था। हादसे के बाद ट्रेलर ड्राइवर फरार हो गया है।
रामगढ़ जिले के कुज्जू ओपी के हाईवे पेट्रोलिंग वैन को जो है पेट्रोलिंग के दौरान शुक्रवार की रात करीब 11 बजे एक ट्रेलर ने पीछे से धक्का मार दिया। इससे उस पर सवार चार पुलिसकर्मी घायल हो गए। इनमें एक की हालत नाजुक है। यह घटना राष्ट्रीय उच्च पथ तैंतीस की है। श्रीराम चौक पर यह सड़क हादसा हुआ है। अगली बड़ी खबर की बात तो बंगाल की खाड़ी में समुद्री तूफान से बदलने लगा मौसम। चार दिनों तक झारखंड में बारिश का खतरा टला। झारखंड में अगले तीन से चार दिनों तक बारिश की संभावना खत्म हो गई है। हिमालय में सक्रिय हुए पश्चिमी विक्षोभ के बादल से झारखंड में बारिश की संभावना जताई गई थी। अब बंगाल की खाड़ी में जन्म ले रहे समुद्री तूफान ने परिस्थितियां बदल दी है। खाड़ी के तूफान का प्रभाव अगले कुछ दिनों में झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में दिखने की संभावना है। झारखंड में तूफान का सीधा असर होने की संभावना नहीं है। इससे टूटकर आने वाले बादल इस ओर आने वाले पश्चिमी विक्षोभ के बादलों से मिलकर लो प्रेशर को जन्म देंगे। उस लो प्रेशर से बारिश हो सकती है। तूफान की गतिविधियों को लेकर फिलहाल जो है पूर्वानुमान मुश्किल है। उसके पूरी तरह आकार लेने के बाद ही स्थिति साफ होगी। मौसम विभाग ने भी पहले जहां 19 से बादल छाने व बारिश की संभावना जताई थी, वहीं अब 22 फरवरी तक मौसम शुष्क रहने का अनुमान जताया है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात करें तो तेईस फरवरी तक जमा होगा परीक्षा फॉर्म। इंटरमीडिएट वोकेशनल परीक्षा 2022 के परीक्षार्थियों के पंजीयन व परीक्षा फॉर्म जमा करने की तिथि घोषित कर दी गई है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक द्वारा इस संबंध में जारी निर्देश के अनुसार परीक्षार्थी बिना विलंब शुल्क के साथ तेईस फरवरी तक परीक्षा फॉर्म जमा कर सकते हैं, जबकि विलंब शुल्क के साथ 24 से 26 फरवरी तक परीक्षा फॉर्म लिया जाएगा। इस संबंध में विस्तृत जानकारी जैक की आधिकारिक वेबसाइट से प्राप्त की जा सकती है। फॉर्म ऑनलाइन जमा लिया जा रहा है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो देवघर में सड़क हादसा, तेज रफ्तार कार ने ऑटो को मारी टक्कर, चालक की मौत, पुलिस ने एक व्यक्ति को हिरासत में लिया। झारखंड के देवघर में हुए सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई। घटना मोहनपुर के देवघर रिखिया मुख्य पथ पर स्थित उच्च विद्यालय रिखिया के पास हुई है। बताया जा रहा है कि शुक्रवार के देर रात कार और ऑटो के बीच टक्कर हो गई। इसमें जो है ऑटो चालक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। मरने वाले की पहचान बम भोली यादव के रूप में की गई है। वह रिखिया थाना क्षेत्र के जिया पानी का रहने वाला था। घटना के संबंध में बताया जाता है कि ऑटो चालक वाहन लेकर देवघर से घर जा रहा था। इसी दौरान दूसरी तरफ से आ रही तेज रफ्तार कार ने सवारी वाहन को जोरदार टक्कर मार दी। वही कार चालक सुरक्षित है। पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया है। कार को जब्त कर लिया गया है। पुलिस घटना की जांच में जुट गई है। अगली बड़ी खबर की बात तो पलामू में सड़क हादसे में बिहार के इंजीनियर की मौत, बाइक से गया जाने के दौरान ट्रैक्टर ने मारी टक्कर, इलाज के दौरान तोड़ा दम।
पलामू में हुए सड़क हादसे में बिहार के इंजीनियर की मौत हो गई। घटना नावा बाजार थाना क्षेत्र के डाल्टनगंज औरंगाबाद मुख्य पथ एनएच अंठानवे पर हुई है। मरने वाले की पहचान बिहार के गया के अनंतपुर गांव निवासी अनिल कुमार सिंह के रूप में हुई है। घटना शुक्रवार देर रात की है। अनिल कुमार सिंह मैकेनिकल इंजीनियर थे। वह एक मोटर पार्ट्स कंपनी में काम करते थे। वह अपनी बाइक से गया अपने घर जा रहे थे। इसी दौरान नावा बाजार थाना क्षेत्र के लोहवा पुल के पास जो है ट्रैक्टर से बाइक की टक्कर हो गई। अगली बड़ी खबर की बात तो बिहार पुलिस ने देवघर में मारा छापा, आठ वर्षों से फरार चल रहा ठगी का आरोपी पिंडारी गांव से गिरफ्तार, जारी हुआ था लाल वारंट। बिहार पुलिस की टीम ने झारखंड के देवघर जिले में छापेमारी की है। इसमें ठगी के आरोप में आठ वर्षों से फरार चल रहे अख्तर शेख को गिरफ्तार किया गया है। आरोपी पर न्यायालय की ओर से लाल वारंट जारी किया गया था। बार बार नोटिस के बावजूद आरोपी कोर्ट के सामने पेश नहीं हो रहा था। पुलिस लंबे समय से इसकी तलाश में जुटी थी। इसी बीच जानकारी मिली कि आरोपी झारखंड के देवघर में है। बिहार के भभुआ जिला की रामगढ़ थाना पुलिस ने स्थानीय पुलिस के सहयोग से शुक्रवार को सारठ थाना क्षेत्र में पिंडारी गांव में छापेमारी की। इसमें वर्षों से फरार चल रहे आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में नाबालिग का अपहरण कर दुष्कर्म करने के दोषी को आजीवन कारावास, पांच लाख जुर्माना। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले में नाबालिग लड़की का अपहरण कर दुष्कर्म करने के एक मामले पर नौ वर्ष बाद फैसला आया। इस मामले में एडीजे वन अजीत कुमार सिंह की अदालत ने दोषी संभा मांझी को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। ये मामला वर्ष 2013 में गम्हरिया थाना क्षेत्र का है। कोर्ट ने इस मामले में जुर्माने की राशि पीड़िता को देने व डीएलएसए को पीड़िता का पुनर्वास का आदेश दिया है। आपको बता दें कि पीड़िता अपनी मौसी के घर गई थी। उसी दौरान शौच के लिए घर से बाहर जाने जाने पर उसका अपहरण कर लिया गया था। अगली बड़ी खबर की बात तो मैट्रिक इंटर परीक्षा की तैयारी पर बैठक आज। मैट्रिक व इंटर की परीक्षा की तैयारी को लेकर 19 फरवरी यानी आज जिला स्कूल सभागार में बैठक होगी। बैठक तीन सत्र में होगी। प्रथम सत्र में झारखंड एकेडमिक काउंसिल के सचिव शामिल होंगे। जैक सचिव प्राचार्यों के साथ परीक्षा की तैयारी पर विचार करेंगे। इस संबंध में जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय के द्वारा पत्र जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात तो धनबाद में पिंटू साव हत्याकांड की गुत्थी सुलझी। पोते की मौत का बदला लेने के लिए चाचा और चचेरे भाइयों ने कराया कत्ल, दो गिरफ्तार। धनबाद के सेंट्रल अस्पताल के ठीक सामने पान की दुकान चलाने वाले पिंटू साव की हत्या की गुत्थी को पुलिस ने सुलझा लिया है। इस मामले में चाचा अजित साव और उनकी बहू संजू देवी को शुक्रवार को पुलिस ने न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया है। न्यायालय में पेश करने से पहले पुलिस ने अजित साव और संजू देवी से लंबी पूछताछ की। यह बात आई है कि बीते अगस्त माह में अजित साव के पोते समर की बीमारी से मौत हो गई थी। पिंटू के परिवार के साथ अजित साव और उनके घर वालों का अक्सर विवाद होता था। पिंटू के घर वाले हमेशा साफ देते थे कि उनकी औलाद नहीं बचेगी। पोते के मरने के बाद पूरा परिवार बौखला गया था। प्रतिरोध में इस घटना को अंजाम दिया गया। अगली बड़ी खबर की बात तो आयुष्मान से इलाज कराने वालों की संख्या में इजाफा।
राज्य में सरकारी अस्पताल में आयुष्मान से इलाज कराने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है। पिछले साल जनवरी के मुकाबले 2022 के जनवरी में सरकारी अस्पतालों में इलाज कराने वालों की संख्या दोगुनी हुई है। पिछले साल जनवरी में जहां 4626 मरीजों ने सरकारी अस्पतालों में इलाज कराया था, वहीं इस साल जनवरी में 9606 मरीजों ने इस योजना से अपना इलाज कराया है। कोरोना के बाद से सरकारी अस्पतालों में लोगों का भरोसा बढ़ रहा है। पिछले पॉलिसी वर्ष में जहां सरकारी अस्पतालों में कुल अंठावन हजार पाँच सौ चौहत्तर कुल मरीजों ने इस योजना का लाभ लिया था, वहीं इस पॉलिसी वर्ष के चार महीनों में ही अब तक जो है सैंतीस हजार पाँच सौ तेरह मरीजों ने इलाज करा लिया है। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची के खलारी की बंद खदान में आग के बाद पूरे इलाके में धुआं फैला। खलारी के केरकेट्टा स्थित बंद पड़ी कोयला खदान में लगी आग से भयभीत आसपास के लोग अब जहरीली गैस का दंश झेल रहे हैं। शनिवार की सुबह से ही पूरा इलाका कोयले की जहरीली धुआं से जूझ रहा है। केरकेट्टा, विश्रामपुर तथा खिलावन धोड़ा के लोगों का रहना मुश्किल हो गया है। सुबह उठते ही लोगों को अजीब सी घुटन महसूस हुई। बाहर निकलकर देखा तो पूरा इलाका काली धुआं से भरा हुआ था। इस जहरीली धुआं से खासकर बच्चों को काफी परेशानी महसूस हो रही है। लोगों को जो है सांस लेने में परेशानी हो रही है। इसकी जानकारी सीसीएल प्रबंधन को देने के बाद प्रशासन ने मशीन भेजकर धुआं बंद करने की कार्रवाई की जा रही है। आक्रोशित लोग जो करकट्टा दुर्गा मंडप में बैठक कर रहे हैं। लोगों ने बताया है कि अंदर अंदर धरती सुलग रही है, जहां तहां से धरती फटने की आवाज आ रही है। भय के मारे लोग रात भर नहीं सो पाए हैं।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।